हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है कि बॉलीवुड Actress Jacqueline Fernandez ED के सवालों का जवाब दे रही हैं Money Laundering Case में। बहुत बड़ी खबर है दोस्तों। लास्ट पाँच घंटे से लास्ट पाँच घंटे से ED के सवालों का जवाब दे रही हैं Jacqueline Fernandez money laundering case में कि भैया पैसा कहाँ से आया, कहाँ गया, कहाँ इन्वेस्ट हुआ, किस किस में बटा, ये सारी बातें अभी जैकलिन फर्नांडिस खुलासा कर रही हैं ED के सामने। दोस्तों इसके पहले यामिनी गौतम को समन किया था ED ने दोस्तों Money Laundering Case में। अब जैकलिन फर्नांडिस का नाम भी Money Laundering Case में लिया गया है और इसमें ED उनसे पूछताछ कर रही है दोस्तों। लेकिन इस, इस केस में एक और बड़ी बात अब सामने आ गई है कि यहाँ पर जैकलिन फर्नांडिस यहाँ पे एक्यूज नहीं है, आरोपी नहीं है, बल्कि वो विटनेस के तौर पर विटनेस के तौर पर ED के सवालों का जवाब दे रही हैं Money Laundering Case में। बहुत बड़ी बात है दोस्तों। दोस्तों एक्चुअली मामला ये है कि एक सुकेश चंद्रशेखर है जिन्होंने एक बिजनेसमैन से लास्ट एक साल में 200 करोड़ 200 करोड़ रुपए की वसूली की है, एक्सटॉर्शन किया है। इस केस में जैकलिन फर्नांडिस से बात कर रही है ED एज अ विटनेस। दोस्तों बहुत बड़ी खबर है दोस्तों। ये जो सुकेश चंद्रशेखर है, इनमें ऑल, ऑलरेडी बीस अदर, 20 अदर एक्सटॉर्शन के केस ऑलरेडी दर्ज हैं और ED Jacqueline Fernandez से पूछताछ कर रही है सुकेश चंद्रशेखर के केस में, इस 200 करोड़ रुपए के केस में। हालांकि नाम दोस्तों अभी तक सामने नहीं आया कि जैकलिन फर्नांडिस को क्यों ED ने बुलाया है, सुकेश चंद्रशेखर से क्या कनेक्शन है। अब धीरे-धीरे ये बातें दोस्तों सामने आएगी। जो भी दोस्तों इस पर अपडेट रहेगा मैं आपको देता रहूँगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट करके कमेंट करें।